हमारी पिछली वीडियो में हमने बताया था कि सेविंग अकाउंट को Salary Account में बदलने के क्या फ़ायदे हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि Salary Account को सेविंग अकाउंट में बदलने के लिए क्या प्रोसेस रहेगी। इसमें एक पीडीएफ फॉर्मेट है, आप इसका प्रिंट ले लेना और स्नैपशॉट लेके भी आप देख सकते हो। तो इसमें इस प्रकार का एक फॉर्म है जिसमें डेट ऊपर नीचे प्लेस लिखा है और नीचे लिखा है to the branch manager State Bank of India branch, यानी जिस ब्रांच में आप इसे देना चाहते हैं वहाँ अपनी ब्रांच लिख लें अपने अकाउंट की। और नीचे लिखा है respected requestion to convert my S B I saving account number to regular government employee salary account, इसमें आप चेंज हो जाएगा। और नीचे लिखा है sir sir I have been working as a government employee in education department in cadre of, यहाँ अपनी कैडर लिखे अंडर राजस्थान गवर्नमेंट। और नीचे लिखा है hence I request you kindly to your gracious presence to convert my saving account number, यहाँ अपना अकाउंट नंबर लिख दें। और नीचे लिखा है योर्स फेथफुली, यहाँ आपका नाम, और नीचे माई ऑफिस एड्रेस, जो आपका ऑफिस का एड्रेस है, स्कूल का एड्रेस है, वो यहाँ डाल दें। और नीचे है एनक्लोजर, यानी इसके साथ आप लगाएं क्या, एक तो ये एप्लीकेशन फॉर्म हो जाएगा, उसके साथ में xerox copy of employee ID, अपनी एम्प्लॉय आईडी की आप इसको यहाँ कॉपी लगानी है। चाहे तो आप फर्स्ट ज्वाइनिंग लेटर लगा सकते हैं या पे स्लिप को डाउनलोड कर कर उसे आप अगर इसके साथ लगाएंगे तो सारी डिटेल आपकी यहाँ आ जाएगी। जिसके पास ये फॉर्मेट है अच्छी बात है, जिसके पास नहीं है वो अपनी जीमेल आईडी मेरे को एसएमएस कर दें। आपकी जीमेल आईडी पर ये फॉर्मेट मैं आपको भेज दूंगा, आप इस फॉर्म की कॉपी ले लेना। इस फॉर्म की कॉपी के साथ आप अपनी पे स्लिप या एम्प्लॉय आईडी की जेरोक्स कॉपी लगाकर अपने बैंक में जमा कर दें। और इसके बाद भी कोई समस्या है तो आप हमें एसएमएस करें। Thank you. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। चैनल सब्सक्राइब करने का तरीका बताया जा रहा है। वीडियो चल रही है उसके नीचे चैनल का नाम और सब्सक्राइब रेड कलर में लिखा है, उसको क्लिक करें और बेल आइकन पर।